0.5 HP to 10 HP। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं 0.5 HP से लेकर 10 HP तक solar pump के बारे में पूरा डिटेल्स लेने वाले हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे इतने सारे डिटेल्स पे हम बात करने वाले हैं। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम पहले सबसे पहले जो देखने वाले हैं वो 0.5 HP solar water pump के बारे में देखने वाले हैं। इसमें लगने वाला जो Solar Panel होगा रिक्वायर्ड, वो कितने Solar Panel का जरूरत पड़ेगा, तो यहाँ पे हम देख पाएंगे दो Solar Panel का जरूरत पड़ेगा, जो कि 200 वाट का हम दो पैनल लगाएंगे तो 400 वाट हो जाएगा। अब दोनों को क्या कर सकते हैं, दोनों को हम सीरीज़ में कनेक्शन कर सकते हैं। सीरीज में करने से वोल्टेज इंक्रीज़ करेगा और करंट जो है एक पैनल का जितना रहेगा उतना ही एम्पेयर ये सपोर्ट करेगा 0.5 HP का motor. अगर बात करें डिटेल्स का, तो यहाँ से आप सारा डिटेल्स कलेक्ट कर सकते हो कि 0.5 HP के वाटर Pump में कौन-कौन से चीज़ लगने वाले हैं, कितने चीज़ लगने वाले हैं। तो यहाँ पे जैसे सैंपल के तौर पे मैं बताना चाहूँगा आपका 0.5 HP का जो motor है वो डीसी सबमर्सिबल Pump होगा। इसका जो पानी डेप्थ होगा, कितने गहराई से ये पानी ले सकता है, तो यहाँ 11 मीटर से लेके 18 मीटर गहराई से पानी ये ले सकता है। बात करें कि इसमें कितने वाट का पैनल लगेगा, तो मैंने ऑलरेडी बताया आपको कि 400 वाट के Solar Panel लगने हैं। इसमें जो कंट्रोलर लगेगा, एक कंट्रोलर लगेगा, एक सेट जिसमें सब कुछ रहेगा, ठीक है। अभी बात करें कि इसमें ओपन सर्किट वोल्टेज कितने होने वाले हैं, तो यहाँ पे तीन वोल्ट से लेके है साठ वोल्ट तक हम लोग डीसी सप्लाई दे सकते हैं। ये ओपन सर्किट वोल्टेज है जिसको हम लोग वीओसी बोलते हैं। तो मैक्सिमम वोल्ट जो है 48 वोल्ट इसके होने चाहिए। अगर दोनों पैनल को हम जोड़ें तो 48 वोल्ट जो है ऑन लोड, यानी जो मैक्सिमम वोल्टेज होते हैं उतने होने चाहिए। अगर बात करें एम्पेयर का, तो एम्पेयर 8 एम्पेयर के आसपास इसका होना चाहिए, यानी एक पैनल जो है और 8 एम्पेयर ही देता है, आसपास देता है, 8 पॉइंट समथिंग एम्पेयर देता है। आउटपुट वोल्टेज कितने होंगे, तो आउटपुट वोल्टेज जो है 24 वोल्ट से लेकर 28 वोल्ट हो सकते हैं, जो कि जब हम प्रोवाइड करेंगे Pump में तो उसका वोल्टेज यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो इनपुट पावर कितने होने चाहिए, तो आप इनपुट पावर जितने के हम पैनल लगाएंगे उतने ही इनपुट पावर होंगे। नेक्स्ट वन है प्रोटेक्शन। इस पे किस किन चीज़ों से प्रोटेक्शन मिलेगा, तो देखो यहाँ पे ओवर करंट है, लो लो वोल्ट over volt जो हो सकता है, इससे प्रोटेक्शन मिलेगा। ड्राई रन मतलब बिना पानी के अगर आप motor चला दो तो उस समय से ख़राब ना हो, तो इसका भी यहाँ पे प्रोटेक्शन मिलने वाला है, ठीक है। अब बात करें कि इसमें कौन कौन से एसेसरीज़ मिलने वाले हैं, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर होंगे, वायर होंगे, नट बोल्ट होंगे, ये सारे आपको एसेसरीज़ जो है वो एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं इस solar system पे। एंड बात करें इसमें जो है डिस्चार्जिंग, मतलब कितने पानी जो है पर डे हिसाब से वो हमें डिस्चार्ज दे सकता है, तो यहाँ पे देख पाएंगे बत्तीस सौ लीटर से लेके एक चौदह हज़ार दो सौ लीटर तक ये पानी दे सकता है, डिपेंड अपॉन डेप्थ। अगर ज़्यादा गहराई से अगर पानी लेते हो आप तो पानी जो है वो कम हो जाएगा, गहराई अगर कम रहेगा लेने का, जो यहाँ पे आप देख पाओगे ग्यारह मीटर से लेकर अठारह मीटर तक का है, गहराई कम रखते हो तो पानी ज़्यादा देने के चांसेस रहेगा, ठीक है। बात करें वारंटी का, तो पाँच साल से लेकर पच्चीस साल वारंटी आपको मिलने वाले हैं, पाँच साल मिलेंगे ऑल इक्विपमेंट्स यानी जितने भी चीज़ लगे हैं उसके वारंटी पाँच साल मिलेंगे होल solar system का, जो solar H P water pump लगाने वाले आप तो फिर उनके वारंटी पाँच साल होंगे एंड पच्चीस साल जो वारंटी होगा ये सिर्फ Solar Panel का वारंटी होने वाला है। तो नेक्स्ट वन बात कर रहे हैं zero point seven five H P का वाटर Pump का। तो इसमें जो है तीन सौ वाट के दो पैनल लगने हैं, तो आप तीन सौ वाट के दो पैनल लगा सकते हो या फिर दो सौ वाट के तीन पैनल लगा सकते हो। तो ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि इस, इसमें ओवरऑल जो वोल्टेज हो जाएगा, ये पावर हो जाएगा वो 600 वाट के पावर हो जाएंगे। नेक्स्ट वन यहाँ पे एसेसरीज जो लगने वाले हैं वो यहाँ पे देख सकते हो आप। इस तरह से आप यहाँ पे अगर चाहो तो वीडियो पॉज करके आप नोट डाउन कर सकते हो या फिर इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। आगे चलते हैं हम लोग, बात करें one H P solar water pump का, तो इसमें कितने पैनल लगने हैं। इसमें चार पैनल जो है वो लगने हैं, तीन सौ वाट के एक पैनल आप लगा सकते हो। ओवरऑल जो हमें पावर रखने हैं Solar Panel के कितने वाटेज के लेने हैं, तो 1200 वाट के हम Solar Panel लगा सकते हैं। हज़ार वाट के भी Solar Panel आप लगा सकते हो, लेकिन क्या है कुछ कुछ Pump जो है वो डिपेंड करते हैं, किसी कंपनी के हज़ार वाट सपोर्ट कर जाते हैं, किसी कंपनी के हज़ार वाट सपोर्ट नहीं करते हैं, उसमें थोड़ा बढ़ा के हमें लगाना पड़ता है, मतलब ग्यारह सौ वाट या फिर बारह सौ वाट हमें लगाना पड़ता है। तो आप बारह बारह सौ वाट लगाओ, सफिशियंट रहेगा, ताकि आप कोई भी कंपनी का आप जो वाटर Pump लगाओ तो उसमें ये सपोर्ट कर जाए और उसको प्रॉपर एनर्जी मिले, ठीक है। नेक्स्ट वन इसका एसेसरीज जो भी डिटेल्स लेने चाहो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट वन बात करें हम 1.5 HP water pump के, तो इसमें लगने हैं पंद्रह सौ वाट के वाटर Solar Panel, जो कि ढाई सौ वाट के छः पैनल हम इसमें लगा सकते हैं। बात करें इसके एसेसरीज़ के, तो इसमें सारे एसेसरीज आप देख सकते हो, इसके भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट वन बात करें two H P water pump के, तो टू एच पी में आप यहाँ पे दो किलोवाट solar system लगा सकते हो। अगर आप चाहो तो इसमें अठारह सौ वाट के भी solar system लगा सकते हो। तो उसमें क्या होगा कि पानी कम देने के चांसेस रहेगा। अगर सपोज that कभी धूप थोड़ा कम हुआ तो उस समय थोड़ा चांसेस कम होता है पानी कम देने का, लेकिन दो किलोवाट लगाओ सफिशियंट रहेगा, कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि पानी कम दे रहा है, ठीक है, ये सही रहेगा। इसके एसेसरीज़ जो आप देखना चाहो तो यहाँ सारी चीज़ देख सकते हो आप, इतने इतने चीज़ डिटेल्स में आप ले सकते हो। ये सारे Solar Pump जो है वो डीसी वाले का बात कर रहा हूँ मैं, एसी का नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। Next one three H P solar water pump का बात करें तो थ्री एच पी जो है इसमें आपको तीन किलोवाट solar system लगाने होंगे। अगर आप चाहो तो आप इस पर दस पैनल भी लगा के काम में ले सकते हो। नेक्स्ट में बात करें इसका सारा डिटेल्स यहाँ आप ले सकते हो, देख पाओ थ्री एच पी का सबमर्सिबल Pump है, ठीक है। इतने सारे डिटेल्स, इसमें भी सेम वारंटी मिलने वाला है, मोस्ट ऑफ में सेम सेम वारंटी मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे बात करें हम पाँच H P solar water pump के, तो इसमें कितने Solar Panel लगने हैं, तो इसमें जो है टोटली 14 Solar Panel आप लगा सकते हो। इसमें आपको पाँच किलोवाट solar system लगाओ तब भी काम करेगा पाँच किलोवाट का, नहीं तो आप चाहो तो उससे कम का, यानी यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि कम पैनल कम का लिए हुए हैं, 14 पैनल मात्र लिए हुए हैं, और यहाँ पे 330 वाट के हमने सिंगल पैनल लिया है, ठीक है। आप चाहो 300 वाट के भी लगा सकते हो, आप चाहो ढाई सौ वाट के लगा सकते हो, लेकिन आपको उसके अकॉर्डिंग जो है आपको नंबर ऑफ पैनल भी बढ़ाने पड़ जाएंगे। तो लेकिन ओवरऑल जो आपको वाटेज रखने हैं तो वो कितने रखने हैं यहाँ पे देख पाऊंगे।
4620 वाट इसके अकॉर्डिंग हो रहा है। आप चाहो तो 5 किलोवाट भी रख सकते हो, तो आपको 4500 से 5 किलोवाट आप कुछ भी लेके चल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट इसके एसेसरीज सारे डिटेल्स हम ले सकते हैं यहाँ से। पाँच H P solar water pump है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है कितने वारंटी इसमें भी सेम मिलने वाला है, पाँच साल जो है होल solar system में मिलने वाला है, solar water pump system में मिलने वाला है एंड 25 साल का जो वारंटी होगा वो सिर्फ Solar Panel पे मिलने वाला है। नेक्स्ट वन बात करें हम 7.5 H P water pump का, तो इसमें जो है आपको 22 पैनल लगाने पड़ेंगे और एक पैनल का जो वाटेज होगा 330 वाट का होगा। ओवरऑल जो वाटेज हमें रखने हैं वो आप सात किलोवाट से लेके साढ़े सात किलोवाट तक रख सकते हो। तो अगर आप 22 पैनल लगाते हो इसके अकॉर्डिंग देन इतने वाट हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट में बात करें हम इसका सारा डिटेल्स एसेसरीज लेना चाहें तो यहाँ से हम देख सकते हैं क्या क्या कितना कितना क्वांटिटी में हमें लगाना पड़ेगा या फिर हमें मिलेगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब बात करें टेन एच पी का, टेन एच पी में हम जो है 330 वाट के 28 पैनल लगा सकते हैं। इसमें ओवरऑल जो हमें पावर मिल जाएगा वो 9240 वाट मिल जाएगा। तो अभी यहाँ पे आप चाहो तो साढ़े नौ किलोवाट का भी आप solar system लगा सकते हो। जी हाँ, आप साढ़े नौ का लगा सकते हो, नौ किलोवाट का भी लगा सकते हो, ठीक है। आप चाहो तो दस का भी लगा सकते हो, लेकिन आप दस से ज़्यादा मत लगाना और नौ से नीचे मत लगाना, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको जो है सही पानी आपको मिलेगा Pump के ज़रिए, ठीक है। यहाँ पे सारा डिटेल्स आप ले सकते हो टेन किलोवाट solar system का, जो solar water pump system है, इसमें कितने पैनल लगने वाले हैं, कितने वोल्टेज मिलेंगे, कितने इनपुट वोल्ट, कितने वी ओ सी कितने होंगे, एम्पेयर कितने होंगे, सारे डिटेल्स आप यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। अभी बात करें कि ये कितना पानी डिस्चार्ज देगा, तो यहाँ पे डिस्चार्ज पानी आप देख सकते हो पर डे के हिसाब से इतना पानी आपको डिस्चार्ज देगा। तो आज के वीडियो में हमने one zero point five H P से लेकर ten H P solar water pump system के बारे में जाना, उसका सारा डिटेल्स लिया। अब भी आपको कुछ डाउट रह गया तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हो। और हाँ, रही बात प्राइस की, तो प्राइस ऑलरेडी मैं अलग से वीडियो अपलोड कर रखा हूँ, सेपरेट सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगा। इसमें अलग से ये zero point five H P के कितने प्राइस है, वन एच पी के कितने प्राइस है, सारा डिटेल्स वहाँ आपको अलग-अलग वीडियो में मिल जाएगा। आप चाहो तो वहाँ से देख सकते हो। और रही बात आप इसको परचेस कहाँ से करो, तो कोई भी solar शॉप में आप चले जाओगे, वहाँ से आप उसे ऑर्डर दोगे तो वो आपको मंगा के दे सकता है। अगर आपको फिर भी नहीं मिल रहा है देन कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करना, मैं आपको डेफिनेटली लिंक दूंगा, वहाँ से आप परचेस कर सकते हो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से कोई नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।